अस्सलाम वालेकुम welcome to ThinkSome podcast. आज जो हमारे गेस्ट हैं उनका नाम है Hidayat Marwat. Hidayat एक artist हैं, एक sculptor हैं। मैं थोड़ी देर से पहले मिला था इनसे, बड़ी अच्छी हमारी गपशप रही और वहाँ मुझे इनका journey पता लगा। तो ये journey सबसे शेयर होना चाहिए, बड़ा मज़े का journey है। और ये एक optician थे एक हॉस्पिटल में और वहाँ से अब ये एक sculptor हैं जिसके फ़न पारे जो हैं वो म्यूज़ियम में बिकते हैं। तो काफ़ी मज़े की ये पॉडकास्ट रही, काफ़ी कुछ हम लोगों ने एक्सप्लोर करने की कोशिश की। ज़ाहिर बात है अभी टाइम कम होता है, एक घंटा होता है, हम कोशिश कर रहे हैं बढ़ जाए, बट फ़िलहाल एक घंटे में हम लोग जितना कुछ एक्सप्लोर कर सकते थे हमने करने की कोशिश की है। तो I hope आपको पसंद आए। मेरा नाम है बिलाल अवान।
ਤੇਰੀ ਰਾਹ ਤੱਕਦੇ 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 ਤੇਰੀ ਰਾਹ ਤੱਕਦੇ ਤੱਕ।
यो मरवत, कैसे हैं आप?
मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, बेहतरीन।
बेहतरीन। कैसा चल रहा है आजकल मौसम शिफ्ट, कैसा एंजॉय कर रहे हैं आप?
मौसम शिफ्ट अच्छा है, मतलब थोड़ी सी बॉडी सोरिंग हो रही है, एंजॉय कर रहा हूँ।
<laughs> एंजॉय कर रहे हैं। तो आपका कैसा गया अभी जो एग्जीबिशन था?
एग्जीबिशन अच्छा गया है और कोमो का भी अच्छा गया है, ये pakistan art फोरम का भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा है।
गुड यार। तो कैसे करते होते हैं एग्जीबिशन? मैं तो छोटे से देखता आ रहा था कि ऐसे होते हैं, art gallery होती है, उधर एग्जीबिशन लगता है, उधर पेंटिंग्स लगी होती हैं, तो कैसे लगाते हैं ये, कैसे होता है?
वैसे ये मेरा सेकंड शायद एग्जीबिशन है, क्योंकि ग्रेजुएशन के बाद मैंने काम कमर्शियली किया, तो मैं भी इस लिहाज से नया ही हूँ।
ऐसा। हम्म। <laughs>
लेकिन एक तो हाँ, आप प्रैक्टिसिंग हो, अपने काम के साथ कुछ ना कुछ चल रहा होता है उससे रिलेटेड। दूसरा ये है कि फिर अगर आपका कोई काम, कोई भी आपने art मतलब पेंटिंग, sculpture या art से रिलेटेड कोई चीज़ आपने प्रोड्यूस की है, तो फिर आप उस पर लिखते हो
हम्म।
और art स्टेटमेंट और उसकी जो डिस्प्ले होती है जहाँ के लिए आप लेट सपोज़ आप किसी gallery में करना चाहते हो, तो उनको आप एक प्रपोज़ल देते हो, मेल करते हो या उनको के साथ बात करते हो कि यार इस तरह हमारा होगा।
हम्म, हम्म। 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 ठीक है।
तो उसमें सोलो भी हो सकता है, सोलो के लिए अपना एक वो है, ग्रुप में फिर दूसरे लोग जो है वो फिर gallery चूज़ करती है, एक ये भी होता है।
हम्म, हम्म।
दूसरा ये है कि आप अपना कुछ अगर दो चार लोग हैं जो कि म्यूचुअल एक उनकी अपनी अंडरस्टैंडिंग है और वो चाहते हैं कि यार हम तीन चार छः लोग जो है हम एक ग्रुप शो करें, तो वो भी एक फिर प्रपोज़ल बनाते हैं और आगे दे देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर galleries जो है आपको टाइम देती है, क्योंकि अगर उनका एक चल रहा होता है हाँ, तो उनमें से उसमें काफ़ी टाइम भी हो सकता है, मतलब एक दो साल भी
स्केड्यूल, अच्छा, लंबे इंतज़ार भी होते हैं कभी कभी।
इंतज़ार होते हैं और मतलब महीने तो होते ही हैं।
तो ये एक मेन प्रोसीजर होता है।
ये मेन प्रोसीजर होता है। तो मरवत आप जो है कैसे sculptor बने? ये journey तो हमें सुनाए थोड़ा सा।
Sculptor में कैसे बना?
इंट्रोड्यूस कैसे हुए? चलें हम इसको ज़रा थोड़ा हाँ स्पेसिफिक करते हैं सवाल को कि स्कल्पटिंग से और art से इंट्रोड्यूस कैसे हुआ प्रैक्टिकल प्रैक्टिकली?
हाँ वैसे प्रोफेशनली आप कह रहे हैं कि मैं कैसे आया, लाइक
हम्म। नहीं नहीं प्रोफेशनली एक तो है ना कि आप आपने डिग्री कर ली, पढ़ ली और फिर आप आगे फिर आपने उसको अप्लाई कर लिया, लेकिन इंट्रोडक्शन कैसे हुआ कि यार स्कल्पटिंग कोई चीज़ होती है और ये मैंने करनी है वो?
हम्म लाइक इंट्रोडक्शन तो डे वन से जहाँ तक मुझे याद है तो मेरी एक तरह से हुई है, लेकिन उस तरह नहीं कि मैंने ये करना है।
हम्म। हम्म। ठीक है ठीक है।
वो एक कह लो कि जेनेटिकली था। हमारे घर घर कच्चे होते थे। मेरी अम्मी घर में कड़की जो होती है उसके साथ फ्लोरिंग होती है, फूल बनाते हैं मिट्टी से, वो बनाती थी और हम देखते थे स्कूल से जब आते थे।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो वो मेरी बड़ी सिस्टर हमारे साथ जब हम खेलते थे, जो मैं कह रहा हूँ ना बचपन की जो मैं बात करता हूँ, लकी मरवत।
हम्म। और ये इलाका कौन सा है? लकी मरवत।
और लकी मरवत में जो हमारा टाउन है, गांव है, वो बिल्कुल वहाँ का एक थर्ड वर्ल्ड है।
हम्म। अच्छा।
लेकिन वो चीज़ें जो एक्टिविटीज़ थी क्ले के साथ हमारी इंटरेक्शन डे वन से थी। एक तो ये था कि हम गांव के रहने वाले थे, दूसरा ये था कि हमारे घर कच्चे थे, तो हर तरफ मिट्टी मिट्टी मतलब।
हम्म।
तो वो चीज़ें अम्मी से बड़ी बहन में, बड़ी बहन से फिर बड़े भाई में। मेरा बड़ा जो भाई है वो मैं कहूँगा कि वो मेरा टेन फोल्ड है स्किल वाइज, अगर वो परसू करता।
अच्छा। परसू करता तो अच्छा।
लेकिन <clears throat> ज़ाहिर बात है वहाँ पे कोई प्लेटफॉर्म नहीं था, कोई अवेयरनेस नहीं थी। लेट नाइन्टीज़ टू थाउजेंड की बात है, तो वो नहीं कर पाए। मुझे भी काफ़ी लेट पता चला कि मैं क्या हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे किसी और ने डिस्कवर किया कि आप ये हो और आपको यहाँ पे आना चाहिए।
हम्म। तो इस story में हम जाते हैं पहले थोड़ा सा कि कैसे डिस्कवर हुए आप?
मैं nca से पहले जॉब कर रहा था शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में, इस्लामाबाद, as a optician, as an optician.
इस्लामाबाद। अच्छा। As an optician. ठीक है। और optician एग्जैक्टली क्या करता है?
Optician exactly eye का जो एक्सटर्नल पार्ट है वो देखते हैं, जैसे और फैशन से रिलेटेड चीज़ें जिस तरह सन ग्लासेस है, गूगल कॉन्टैक्ट लेंसेज है, आई टेस्टिंग एग्ज़ाम है, ये चीज़ें दोनों।
ठीक है। ठीक है ठीक है। सही है, हेल्थ और ब्यूटी दोनों। ठीक है।
<laughs>
<laughs> अच्छा।
इन लिटिल वर्ड आप उसको एक सेल्समैन भी कह सकते हैं। लेकिन मेरा जो एक अप्रोच रहा था वो हमेशा से बड़ा एक डिफरेंट था।
हम्म।
मेरे जितने भी क्लाइंट थे आ, वो अगर मैं क्लिनिक में ना भी हूँ तो वो मेरा वेट करते थे कि यार आप आएंगे तो हम ये चीज़ करेंगे।
अच्छा, वो वाले सेल्समैन थे, वो ये ना ये वाला बॉय जो है इससे बात करनी है वरना नहीं करनी।
तो वो हाँ, उनके साथ एक्चुअली मेरी एक फैमिली टर्म्स बन जाते थे।
ज़बरदस्त।
तो एक दिन जो मेरे मेंटर मेंटर है, मेरे जो मोहसिन है जमशीद खान, जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, ही इज़ एन आर्किटेक्ट और वो 2005 के ग्रेजुएट nca के।
हम्म। अच्छा,
इससे पहले मुझे प्रोफेशनली आर्किटेक्चर का नहीं था पता टर्म्स कि आर्किटेक्चर क्या होता है।
ये क्या होता है? ठीक है।
sculpture का मुझे जो टर्म sculpture है नहीं था पता, वो बाकी तो बात की बात है, स्टेट्यू बोलते थे जो लिटरल के स्टेचू, हाँ।
हम्म। हम्म। हाँ, स्टैचू।
और sculpture फिर बाद में पता चला। खैर वो आए और उनको एक सनग्लास चाहिए था
अच्छा।
और वो जो है उनकी हाइट है माशाल्लाह और थोड़ा सा फेस बड़ा है, तो वो सनग्लास के लिए शायद कई महीनों से जो ट्विन सिटीज़ हैं वहाँ पे जितने बड़े बड़े डिवॉटसन है, शाहीन है, वहाँ पे काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। बड़ी बड़ी जो दुकानें हैं कि यार एक है ना, प्लीज़ कुछ ज़रा।
हाँ, दुकानें, उनके पास जब भी जाता था तो मेरे वो समझ नहीं पा रहे थे, वो बस जब मेरे पास आए तो मुझे कहा था कि यार मुझे एक सनग्लास चाहिए और बस कुछ ऐसा हो कि क्लिक कर जाए।
हम्म। हम्म।
अब मैं देख रहा था वो टी थाउजेंड की तरह ना, टर्मिनेटर की तरह स्कैन कर रहा हूँ उनका फेस, उनकी परसोना।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो मैंने कहा ठीक है, एक काशिफ लड़का था जूनियर, मैंने उसे कहा कि यार आओ ज़रा पुलिस की फलां वाली सनग्लास उठा लो।
हम्म।
वो लेकर आया, उसने चेक किया जैसे पहना है, वो कह रहे थे यार आपने कैसे मतलब ये कर लिया,
हम्म। गुड यार।
वो पसंद आ गया उनको।
हम्म।
और वो काफ़ी जो है ना, अब मुझे नहीं पता कि वो आर्किटेक्ट है, वो artist है, वो बहुत कीन ऑब्जर्वर है।
हम्म।
तो मुझे कहते हैं कि यार आपने जॉब करनी है। वो चला गया, उसके बाद ड्राइवर आया था नेक्स्ट फ्राइडे को, उन्होंने भेजा था कि यार ये जो लड़का है मुझे चाहिए।
हम्म। अच्छा। गुड यार।
तो दो तीन जुम्मे जो थे मैंने ड्रैग किया क्योंकि मुझे इंटरेस्ट ही नहीं था, मुझे पता ही नहीं था कि आर्किटेक्चर क्या होता है, क्या होगा।
हाँ, आपने कहा पता नहीं क्या चीज़ है, मैं क्या।
हाँ बिल्कुल।
हाँ हाँ।
और मैं अपनी एक दुनिया में था, इवन शिफा में भी मैं शिफा के रूल्स के अकॉर्डिंगली नहीं रहा, मैं I was a rule breaker.
हाँ। अच्छा। आप रेबल रहे हैं शुरू से। <laughs>
लेकिन कह लो कि एक तरह का लाडला भी था वो मुझे कि यार चलो ठीक है ये बंदा सही है, बस जब तक था बड़ा अच्छा टाइम गुजारा।
हम्म। हम्म हम्म।
शायद वो दो ढाई साल जो मैंने गुजारे उसकी वजह भी ये थी कि we were flexible to each other like they were.
हम्म हम्म। <laughs>
So <clears throat> फिर एक जुम्मा वो खुद आए, वो कहते हैं यार, वो बिल्कुल पिछली गली में उनका ऑफिस था, कहते हैं कि यार चलो चलते हैं, बैठ के बात करते हैं।
ऐसा।
मैंने कहा चलो।
हम्म।
वहाँ पे गए, इस तरह का घर रेंट लिया।
सर एज क्या थी तब आपकी?
तो मेरी एज थी ट्वेंटी फोर।
ट्वेंटी फोर एज थी तब।
यस।
अच्छा।
तो मैं गया, मैंने कहा अब जैसे मैं एंटर हुआ हूँ उनके ऑफिस, मुझे ना एक एसोसिएशन फील हो गई,
हम्म।
मुझे विजुअली।
विजुअली।
अब हम इस तरह ऑफिस आए, टेबल पे बैठे, टेबल पे इस तरह स्कल्पचर्स छोटे छोटे लगे हुए हैं, इधर इस तरह पेंटिंग्स लगे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
अब वो मेरे से बात करना चाह रहे हैं कि यार चलिए प्रोसेस करते हैं कि आपने क्या करना है, मैंने आपसे क्या करवाना।
हम्म।
उनका प्लान था कि मैं एज ए पब्लिक डीलर जो उनके क्लाइंट्स हैं उनको मैं डील करूँगा, और शायद वो दुबई या मलेशिया में उनके ऑफिस का प्लान था, तो वहाँ पे मुझे भेजेंगे।
हम्म।
तो मैं जब वो बात कर रहे थे और मैं उनकी बातों में ना इंटरेस्ट शो नहीं कर रहा था, मैं इधर उधर डिस्पर्स था चीज़ों में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे कह रहे थे कि आप ये चीज़ें देख रहे हैं, ये आपने कभी की है, आपको पसंद है?
हम्म।
तो मैंने कहा मुझे पसंद नहीं, ये मैंने की है।
हम्म। हम्म।
देन लाइक वो एकदम से ना जैसे बंदा जाग जाता है कि यार ये तो कोई दूसरी साइड है इसकी।
हम्म। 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 हम्म।
तो फिर मुझे पूछा, इन्वेस्टिगेट किया कि यार क्या सीन है। फिर मैंने बताया कि मुझे तो बचपन से ये sculpture, कभी बकरे का सर, जकूटा जिन जो है मेरा फेवरेट था, उसका मैंने किया था।
हम्म। हम्म।
इस तरह मैंने पूरी जो एक ब्रीफली stories थी कि बताई।
अच्छा।
वो कहते अच्छा। फिर मुझे कहा कि चलें ठीक है, अब तो फिर आपको मैं एक जगह सजेस्ट करूँगा, आपने उधर जाना है लाजमी।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने टैबलेट था शायद, हाँ, वो यूँ करके टर्न किया टेबल पे और nca का वेबसाइट डाल दिया।
हम्म। अच्छा।
और nca में पहला जब जैसे वेबसाइट देखा मैंने और वहाँ पे मैंने इमेजेस देखी कॉलेज की और पेंटर पेंटिंग्स की, स्टूडेंट्स के, कलर्स के, स्कल्पचर्स के, तो मैं मुझे एक तरह से मतलब पकड़ लिया उसने।
हम्म। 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 हम्म।
और मैंने कहा ये शायद यही था
हम्म। ये जगह है जहाँ जाना है।
जो मैं जो मुझे नहीं था पता। तो उसके बाद फिर मैंने उनके साथ ज़ाहिरी बात है ऑन एंड ऑफ हमारी बात होती रही और मैं जाता था।
चीज़ें nca के बारे में जान जानने के लिए और फिर मेरा एक माइंड जो है ना एक शुरू हो गया कि यार मैंने क्या करना है।
हम्म।
उसके बाद फिर मैंने दोबारा से कोई सात आठ साल बाद कुछ पोर्ट्रेट बनाना शुरू किए पेंसिल।
हम्म।
पेंसिल हम जब घर में यूज़ करते थे, एक आम सा पेंसिल है, लकीरों वाली सफ़े हैं, उसी के ऊपर पोर्ट्रेट्स बनाए जा रहे हैं, कभी स्याही के पेन से बना रहे हैं, कहीं ये वाला सीन था।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
फर्स्ट टाइम मैंने प्रोफेशनल जो स्केच बुक है वो लिया और पेंसिल मुझे बताया कि यार एच बी इसलिए होता है, बी टू इसलिए होता है, बी थ्री इसके लिए होता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब मैंने वो इस्तेमाल किए तो मुझे काफ़ी मज़ा आ गया क्योंकि पेपर भी काफ़ी अच्छा था।
हम्म।
और
कि यही तो मैं ढूंढ रहा था।
तो मुझे ना एक वो एक जिस तरह आपके ब्रेन केमिकल्स रिलीज़ होते हैं ना, अगेन वही बात है कि मैं बचपन में चला गया।
हम्म। हम्म।
अब मुझे बचपन बहुत पसंद है।
हम्म, जो हम बात कर रहे थे अभी पहले। हम्म।
हाँ, तो बस वहाँ से journey स्टार्ट हुई।
हम्म।
ट्वेंटी थर्टीन की बात है। उस साल मैंने फिर वो नहीं किया, कुछ घर में अम्मी की तबीयत ठीक नहीं थी और लाइक मैं रह गया, मैंने एक एन सी अप्लाई नहीं किया। फिर ट्वेंटी फोर्टीन में मैंने अप्लाई किया और पेशावर गए और बड़ा ड्रामेटिकली मजाक मजाक में जिस तरह हो गए और
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब फाइनल जो हमारी वो थी इंटरव्यू, वहाँ से मुझे पता चल गया कि मेरा हो गया।
हम्म। हम्म। ज़बरदस्त यार। तो यहाँ से फिर आप nca आ गए।
फिर मैं nca आया।
तो nca आके कैसा लगा?
nca जब मैं आया तो फर्स्ट टाइम मैं nca हॉस्टल आया था
ठीक है।
और हॉस्टल से मैंने हाई डोज ली सबसे पहले।
इंट्रोड्यूस ही आप हॉस्टल से। ठीक है। <clears throat> अच्छा।
वहाँ पे फिर जो कल्चर है nca का, सीनियर्स और जूनियर्स जिस तरह इंटरेक्ट करते हैं, तो मैं एक दिन के लिए आया था क्योंकि मैंने फ़ीस भरनी थी और मैं हफ्ता दस दिन शायद वहाँ पे मुझे रखा गया।
हम्म। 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 रखा गया कि आप रुक गए?
नहीं रखा गया, हाँ।
रखा गया आपको? अच्छा।
लेकिन ये था कि वो मेरे लिए शायद मेरे, मैं, मुझे ऐसा लगता है कि वो एडल्ट life में सबसे खूबसूरत दिन थे मेरे, जो मैं उसमें बचपन जी रहा था,
अच्छा। अच्छा। हम्म।
क्योंकि मैं अपकमिंग था, मैं जूनियर था और सीनियर्स जो थे मुझे उस तरह ट्रीट कर रहे थे और मैं उसको एंजॉय कर रहा था एज ए जूनियर।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म। आपने उसका एज अ प्रोसेस समझ लिया कि यार ठीक है, इसे प्रोसेस की तरह गुजार रहे हैं इससे।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ।
उसमें मेरे लिए एक ये था कि मेरी एक रीबर्थ थी एज ए चाइल्ड,
हम्म, एज अ चाइल्ड। हम्म।
तो वो मैं इंजॉय कर रहा था, जिसके लिए मैं काफ़ी सालों से कि यार शायद कुछ ऐसा हो जाए कि हम दोबारा से बच्चे हो जाएं।
हम्म।
तो वो जो एक साल होता है, वैसे जनरली हर मेरे ख़्याल में जूनियर्स सब जितने भी होते हैं उनके लिए वो होता है फर्स्ट ईयर बड़ा एक खूबसूरत होता है, क्योंकि सीनियर्स जो है ना आपको जिस तरह ट्रीट करते हैं आप मतलब आप कुछ भी कर लें यार फर्स्ट ईयर इजी है, कोई मसला नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। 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 हम्म।
तो आपके किया दरा सब माफ़ है,
हम्म। हम्म। हाँ, आपको वो मिल जाती है ना,
एक लेवरेज मिल जाती है।
लेवरेज मिल जाती है कि यार ये चलो छोटे हैं अभी चलो।
हाँ ये तो फिर nca आया। nca में बड़ा एक फर्स्ट ईयर जैसे गुज़रा, बड़ा एंजॉय किया, हॉस्टल life, कॉलेज life, और प्रमोट हो गए फिर सेकंड ईयर में। इन शॉर्ट
हम्म।
सेकंड ईयर में फिर ब्लॉक्स होते हैं, एक बैच के पूरे साल के ब्लॉक्स होते हैं और एक बैच के होते हैं छः महीने के ब्लॉक्स, चार ब्लॉक्स होते हैं फाइन आर्ट्स के।
हम्म। हम्म।
तो हमारे बेसिकली छः महीने एक सेमेस्टर के ब्लॉक्स थे, एक एक महीने का, जिसमें से आपने एक्सप्लोर करना होता है sculpture, painting, print making and miniature painting.
हम्म। ठीक है। ठीक है।
तो वो ब्लॉक्स मैंने किए और uh, उससे पहले मुझे कोई आइडिया नहीं था, बस ये था कि फ़ाइन artist, विजुअल artist बनना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस दौरान मैंने चीज़ें देखी, मैंने पेंटिंग अच्छी की मेरे हिसाब से। sculpture की मज़े की बात है, बीच में एक और बात आई, फर्स्ट ईयर में मेरे पहले सेमेस्टर में सप्ली थी sculpture की।
हम्म। अच्छा, गुड यार।
तो खैर
ये भी है हमारे सीवी में। हाँ, गुड यार। अच्छा।
उसके बाद पेंटिंग मैंने शायद सोचा था कि मैं पेंटिंग लूँगा। उसकी एक रीज़न ये थी कि पेंटिंग कंपैरेटिवली लाइक तीनों में से ना sculpture को लोग इसलिए एक रीज़न है नहीं जाते वहाँ पे, क्योंकि sculpture में स्पेस और एक्सपेंसेस दोनों मैटर करते हैं।
हम्म।
आपके पास एक अच्छी जगह हो प्रोफेशनल life में ताकि आप अपनी प्रैक्टिस कर सकें।
हम्म। हम्म। जगह तो आपको बहुत चाहिए, बिल्कुल ऐसे, सिर्फ प्रैक्टिस के लिए भी।
दूसरा ये कि आपके पास पैसे हो ताकि आप प्रैक्टिस करें तो उसको आप फिर उस पर इन्वेस्ट भी करें।
हम्म। हम्म।
जबकि पेंटिंग मिनिएचर वो वन टाइम इन्वेस्टमेंट टाइप की चीज़ें हैं, उसमें मतलब वो एक सॉफ्ट कॉर्नर है, एक सेफ जोन है।
हम्म। हम्म।
तो शायद वो ये भी एक रीज़न था कि यार मैंने इस तरफ जाना है क्योंकि मेरा फाइनेंशियल बैक कोई नहीं है, मैं खुद कर रहा हूँ सारी चीज़ें, मतलब घर वालों को नहीं पता, वो कर ही नहीं सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उस टाइम पे एक फ़र्स्ट ईयर में हमारे कुछ सीनियर्स थे जो कि sculpture के थे, उन्होंने मुझे मना किया था कि आप कुछ भी करें sculpture में ना आए।
हम्म। हम्म।
और मुझे जब आप किसी चीज़ से मना करते हैं
<laughs>
तो फिर मैं उंगली करता हूँ, तो एक
डोंट थिंक अबाउट द एलिफेंट जो है ना, आप कहते हैं कि अब तो आ गया एलिफेंट।
और वो अपने हिसाब से ठीक थे क्योंकि वो सफ़र कर रहे थे एज एन sculptor शायद, तो वो नहीं चाह रहे थे कि मैं करूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जब हमारी ड्राइंग की क्लास थी, जब ये हमें बताया गया कि आप लोग अब चूज़ करो, फॉर्म दिया गया, इस पर चारों ब्लॉक्स हैं, जिसने करना है उस पर टिक मार्क करे और फिर प्रमोट हो जाए अगले सेमेस्टर में, उसी में बैठ जाए।
हम्म।
तो फिर मुझे जब फॉर्म दिया, मैं इस तरह बात कर रहा था किसी दोस्त के साथ में, और मैंने वहाँ पे टिक किया sculpture के ऊपर, जो कि मेरा प्लान नहीं था।
हम्म। हम्म।
एक तरह से था भी, एक तरह से मतलब कन्फ्यूजन थी एक तरह से।
मिक्स था तब।
हाँ, अब मैम ने देखा है तो वो काफ़ी खुश हो गई क्योंकि sculpture में लोग जाते नहीं हैं।
हम्म। जाते नहीं अच्छा।
अच्छा Hidayat, वाओ आप sculpture में जा रहे हो।
हम्म।
मैंने कहा अच्छा दिखाएं।
हम्म।
जब उन्होंने दिखाए तो वो क्रम्पल कर रही थी। मैंने कहा ठीक है रहने दे, ओके।
हम्म। हम्म।
लाइक वो दूसरा देना चाह रही थी कि चले अगर आपने नहीं करना आप पेंटिंग पे करें जो।
हम्म।
मैंने कहा नहीं ठीक है, हो गया ना, हो गया बस ठीक।
नहीं तो वो एक डिसाइसिव मोमेंट था आपकी life का, आपने कहा हो गया बस।
मैंने कहा गो विद द फ्लो, हो गया।
ठीक है ठीक है।
तो फिर नेक्स्ट सेमेस्टर में ये था कि जब हमारी पहली असाइनमेंट थी, एक स्टैंडिंग फिगर है जो मेरी life का सबसे पहला
हम्म। हम्म।
वो था मेजर में life साइज़ एक फिगर बनाना था।
हम्म। हम्म।
फर्स्ट टाइम मैं उस life साइज़ फिगर को मैं स्कल्प्ट कर रहा था। एक बाबा हमारा मॉडल था। अब ये था कि मेरे पास तीन सौ रुपये और मैंने पूरा बंदा खड़ा करना है।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये चैलेंज है।
अब मैंने कहा यही बस लो बजट में काम निकालना है।
हम्म हम्म हम्म।
तो मैं गया कॉलेज के जितने भी हमारे फेस्टिवल्स होते हैं तो उनमें से हम चीज़ें लगाते हैं, वायर लगाते हैं, तो वो सारे वायर दरख्तों पे चढ़ चढ़ के ना मैं काट रहा था। बस मेरा और कोई काम नहीं था।
हम्म।
वायर जोड़ रहा हूँ, हाथ बना रहा हूँ, आर्मेचर्स बना रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
एक हमारी सीनियर थी, उसने कोई कोई छोटे साइज़ का sculpture बनाया था, life साइज़ का। वो मैंने वहाँ से उठाया, उसका रॉड काट के उसका जो वो है बैकबोन है उसको एक्सटेंड किया, हाइट दी है, मतलब कुछ ना कुछ जुगाड़ करके।
हम्म।
फिर क्ले की बात आई, क्ले कहाँ से, अब क्ले की एक बैग होती थी पता नहीं हंड्रेड वन फिफ्टी की, जिसमें फाइव के जी क्ले होता है, उस पर बहुत सारे की क्ले लग लग रहा था।
अच्छा।
तो फिर कॉलेज में एक जगह है जहाँ पे हम हमारी क्ले, वो क्ले थोड़ी सी ड्राई थी और बाहर उन्होंने वो की थी, वो मैंने फिर इकट्ठा किया, स्टूडियो लेकर आया प्रॉपर, जिस तरह हम घर में वो घारा जिसे कहते हैं आप बनाते हैं, उस तरह पानी प्रोसेस के साथ पैरों के साथ मैंने कर करके वो क्ले बनाया।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। ओ।
एंड देन फिर मैंने पेपर उस आर्मेचर के ऊपर तारे शारे लगाई और मैंने काम शुरू किया। और <clears throat> वो sculpture बड़ा क्लोजली उस स्टेज के हिसाब से निकला है मॉडल के। तो हमारा वो शो के लिए था। अनफॉर्चुनेटली वो फिज़िकली नहीं आया क्योंकि जब मैंने उसका दूसरा प्रोसेस स्टार्ट किया मोल्ड का, क्योंकि मैं नया था, मुझे चीज़ें नहीं था पता पता नहीं थी।
हम्म। हम्म।
तो वो जो मटेरियल था फाइबर वो प्लास्टर ऑफ पेरिस वो डेड था।
हम्म।
जब मैंने उसको इसके ऊपर डाला तो वो ड्राई नहीं हुआ।
अच्छा।
सुबह, अब सुबह शो है पूरे बैच का, तो वो नहीं हुआ, बस वो मैंने तोड़ दिया वो sculpture सारा कुछ, वो मतलब फिज़िकली ज़ाहिर बात है क्योंकि वो ऊपर से मोल्ड जो था वो
अच्छा। हम्म। हम्म। तोड़ दिया आपने। हाँ। हाँ। तो ये गुस्से वाला तोड़ दिया आपने या क्या कैसे क्या मतलब या वैसे तोड़ दिया कि यार फ़ायदा नहीं है?
नहीं, उसका फिर ये ही एक तोड़ ही उसका तोड़ था बेसिकली।
अच्छा ठीक है, सही है। <laughs> इसका तोड़ ही तोड़ता ठीक है।
जी, तो क्योंकि फिर उसके नेक्स्ट हमने काम करना था, वो फिर एक हमने उसको डंप किया, क्ले दोबारा से मैंने वो किया।
ठीक है।
सो पहला काम इस तरह हुआ था और फिर साथ साथ बाहर के कुछ काम आते गए।
हम्म। हम्म।
जब पता चला कि मैं थोड़ा फिगरेटिव काम कर रहा हूँ तो कुछ सीनियर्स के साथ लग गया, उनके साथ काम किया।
हम्म। हम्म।
उन्होंने मुझे काफ़ी एक जो एक कॉन्फिडेंस था वहाँ पे बिल्ड हो गया मेरा
हम्म।
कि फ़र्स्ट टाइम पे मैंने एक हमारे सीनियर उसामा भाई, उनके साथ काम किया। निंजा टर्टल हमने किया, उनका एक काम था, उनके साथ हेल्प की।
गुड यार।
उसके बाद फिर एक चाइनीज़ ड्रैगन मैंने किया, शायद काफ़ी सालों तक लगा रहा ये जेड कैफ़े के सामने।
अच्छा। देखा मैंने वो।
जी, वो मैं था, जो कि मुझे काफ़ी सालों बाद पता चला जब मैं गया था तो मैंने कहा यार ये चीज़ें कुछ देखी देखी सी है।
अच्छा वो आप थे। <laughs> अच्छा। हम्म।
फिर मैंने देखा ओ ये तो <laughs> मैंने किया है।
गुड यार। वाह वाह वाह।
सो इस तरह फिर साथ साथ कमर्शियल काम और वहाँ से अपने एक्सपेंसेस निकालना और स्टूडियो को थोड़ा बहुत टाइम देना और दोस्त यार और बस दूसरी चीज़ें सोसाइटीज़ वगैरह करना, जिस तरह थिएटर है।
हम्म। हम्म।
फर्स्ट ईयर में थिएटर किया अल-खदाब, फिर सेकंड ईयर में डांस किया, रहमत अजमल के साथ स्टेज पे परफॉर्म किया, <laughs> जो कि मेरे नेचर के बिल्कुल अगेंस्ट है उस तरह से, लेकिन मैं चाह रहा था कि मैं एक्सपीरियंस करूँ,
अच्छा थिएटर भी किया हुआ आपने? अच्छा। गुड यार। हम्म। यार हाँ, ये काम करके तो देखा ना कैसा लगता है। हम्म।
वही ना। तो वो बड़ा एक अच्छा एक्सपीरियंस था, बिल्कुल डिफरेंट जो है ना एक स्कूल ऑफ थॉट के लोगों के साथ आप एक स्टेज शेयर कर रहे हो।
हम्म। हम्म।
तो मैं अपने अंदर से वो चीज़ें जो थी मुझे लग रहा था कि हाँ चीज़ें हो रही है, तो काफ़ी मतलब वो एक खूबसूरत एक्सपीरियंसेस रहे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो आपका वो अच्छा रहा डिग्री वाला जो एक्सपीरियंस था। You are one of those people जिनका अच्छा था ये तो बड़ी अच्छी बात है।
हाँ मैंने मैं मैं हर चीज़ पे ऑब्वियसली मैं बिलीव करता हूँ एक्सपीरियंसेस पे और मैं उसी पे चलता हूँ।
<laughs> हाँ। हम्म। हम्म।
डिग्री तो खैर अभी तक मैंने ली नहीं, ना मुझे ये पता है कि मेरे क्या रिज़ल्ट है।
गुड यार।
और मज़े की बात है कि चार साल मैंने अपने मार्क्स बोर्ड नहीं देखे।
अच्छा। फ्लो आपका सही चल रहा था।
क्योंकि बस मैंने कहा कि यार जो चीज़ मैं कर रहा हूँ मुझे वहाँ से मिल रही है सेटिस्फेक्शन तो ठीक है।
हाँ।
डिग्री बस ये है कि हाँ फ़र्स्ट ईयर में मेरी चार सप्लियाँ थी।
हम्म।
पाँच सप्ली पे आप एक्सपेल होते हो, चार सप्ली आप जो है फिर प्रमोट करते हो।
अच्छा। हम्म।
तो मेरे लिए वो खुशी थी जब भाई या दोस्त आए मुशाहिद कहते मुबारक मुबारक हो, तुम प्रमोशन तुम्हारी हो गई सेकेंड ईयर।
हम्म। हाँ। हाँ हाँ
मैंने कहा चार है ना? कहते हाँ।
हाँ हाँ।
तो हमने हक किया। बाकी हम देख रहे हैं सात बैच वाले सब कोई रो रहा है यार मेरा जी पता नहीं मेरे एक सप्ली है, किसी के मार्क्स कम आए हैं, क्योंकि वो शायद वो थोड़े से फिगर्स के उसमें थे।
तो हर किसी का अपना गम होता है ना वो हाँ।
हम हम शायद उस स्टेज से बहुत आगे निकल गए थे।
हम्म। हाँ के नंबर से आप निकल गए आगे हाँ।
वो एक टाइम हाँ हाँ मैं उससे निकल चुका था जब मैं वो कहते हैं ना कि सारे ठंडे और गरम वो सारे एक्सपीरियंस करके।
हम्म। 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 हाँ, मिजाज भी काफ़ी देख लिए थे आपने तो।
तो हाँ हाँ।
<laughs>
तो मैं देख के मतलब एक तरह से हंसता भी था, दूसरा रिलेट भी करता था कि चलो सास भी कभी बहू थी, हम भी कभी ऐसे थे इमोशनली बहुत छोटी छोटी चीज़ों पे।
हम्म। हम्म। हम हाँ।
तो लेकिन ये था कि ऑल टुगेदर बहुत अच्छा रहा ओवरऑल।
हम्म। अच्छा एक्सपीरियंस रहा उसका आपका।
हाँ।
गुड यार। तो आपको सबसे पसंद कौन सा अपना काम है? आपको ऐसा कुछ है कि यार ये बहुत अच्छा लगता है मुझे?
मुझे वैसे कभी भी सेटिस्फेक्शन नहीं होती उस तरह से, क्योंकि काम जो भी आप बनाते हैं उसके बाद फिर आप देखते हैं, उसको क्रिटिक करते हैं एज एन artist, तो आपको पता चलता है कि क्या क्या हो सकता था।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन ये जो चीज़ है ना, हो सकता था, ये फिर नेक्स्ट काम में होता है।
हम्म।
और ये एक एवोल्यूशन है जो कि human life में चलती है कि आप कोई भी काम करते हैं उसको आप फिर देखते हैं और उसके शॉर्ट कमिंग्स आप निकालते हैं, जो कि अच्छी बात है।
चलती रहती है। हम्म। हम्म।
तो अभी तक शायद मेरे एक दो काम हैं जो मैं पसंद करता हूँ, जो कि फिगर नहीं है,
हम्म। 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 ठीक है।
अनकन्वेंशनल है वो मेरे प्रैक्टिस के हिसाब से।
अच्छा। अच्छा।
उसमें एक मैंने ट्रांसपेरेंट बुर्का बनाया था जो मेरा फेवरेट है, और वो मैंने कुछ चीज़ें शायद मैंने लास्ट टाइम डिस्कस की थी, मैंने एक्सपीरियंसेस किए थे, जेंडर चेंज करके वर्ल्ड सिटी में मैंने वॉक किया था।
गुड यार। अच्छा। हम्म। हम्म।
और एक जो है वो एक इस तरह नमाज की पोजीशन पे बैठा हुआ है, उसके ऊपर केज है, एक फिगर है, लेकिन वो स्कल्प्टेड फिगर नहीं है, डायरेक्ट बॉडी कास्ट से ली गई है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
द स्लेव ऑफ गॉड उसका टाइटल है।
The slave of God.
तो उस एक्सपीरियंस का बताएं, वो कैसा रहा था आपका? How did you come to it कि यार मैं ये करता हूँ, मैं जाता हूँ अनारकली और मैं ये करूँगा, और फिर जब आपने किया तो आपने क्या सीखा?
देखिए हम आ, वही आ, एक चीज़ है कि हमारी एक मैम थी जो हमें माइनर पढ़ा रही थी, मैम नताशा जोशी, और वो परफॉर्मेंस art उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया था।
हम्म। हम्म।
हम शायद पहले बैच थे जो कि हमने दस लोग as a minor performance art लिया था। तो हमने कॉलेज में पहली परफॉर्म की थी और पहली परफॉर्मेंस जो मेरी थी वो ऑडी के सामने खड़े होके ये था कि स्पिट ऑन मी।
ओके।
ठीक है ना। So juniors and like my batch fellows and seniors वो आते थे और मेरे फेस पे थूकते थे।
Oh shit. हम्म।
क्योंकि मैं एक्सपीरियंस कर रहा था।
हाँ।
और उसकी वजह ये थी क्योंकि जब हम आ, कुछ चीज़ें होती है हमसे हो जाती है, जब आपको पता चलता है कि यार मरवत ने यार मेरे पीठ पीछे ये बात की है, तो वो हर्ट करता है।
हम्म। हम्म, हम्म।
अगर वो बात आपके सामने हो तो आपको ठीक है वो इतना मसला नहीं है, सामने ही है, लेकिन जब दूसरे के, तो वो चीज़ें मैं एक्सपीरियंस कर रहा था।
हम्म। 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 तो बेसिकली आप shame को देख रहे थे कि यार कैसे डील करते हैं इससे।
हाँ, वहाँ से फिर ये journey स्टार्ट हुई। फिर हमने दूसरी परफॉर्मेंस की मैम नताशा के साथ बाहर, वो थी तासीर art gallery में।
हम्म।
उसमें हमारे हमें मतलब डिफरेंट स्पेसेस दिए गए थे, छोटी सी स्पेसेस थी, वन वन फीट की या डेढ़ डेढ़ फीट के क्यूब्स थे, जिस पे हमने दो घंटे के लिए life गुजारनी थी।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और वो life ये थी कि हमारा वो पूरा एक एक प्लानट था, एक यूनिवर्स था जिसमें हमने रहना था। और हमने फिर वहाँ पे बैठ के मैंने प्रेसिंग की, इस्त्री की उस क्यूब के ऊपर।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे मैं सोया भी हूँ। वैसे मैं छोटा बहुत हो जाता हूँ, श्रिंक हो जाता हूँ, तो मेरे लिए कोई इशू नहीं था।
हम्म। हम्म,
कपड़े भी वहाँ पे चेंज किए मैंने, और जो भी नॉर्मल एक्टिविटीज़ हो सकती थी, ड्राइंग की, कॉल्स की, नमाज़ पढ़ी,
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो वो हमने वहाँ पे की। और वो एक ऐसा एक्सपीरियंस था कि शायद लोग बहुत सारे आए हुए थे, लेकिन मैंने किसी को फील नहीं किया कि लोग हैं, क्योंकि मैं डिस्कनेक्टेड था।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर ये जो वॉल्ड सिटी वाली थी, ये तीसरी परफॉर्मेंस थी, स्टेयरिंग पे और गेजिंग टुवर्ड्स अनदर जेंडर, जो हम शायद जूनियर्स के साथ कभी कभी बात करते थे, तो मुझे वो बाद में जब मैं इस प्रैक्टिस में आया तो मुझे चीज़ें रियलाइज़ होना शुरू की कि यार यहाँ पे तो मैंने शायद मेरे हिसाब से
हम्म। हम्म।
जो मैं पर्सन हूँ उस हिसाब से मैंने शायद यहाँ पे थोड़ा सा क्रॉस किया है, तो ये चीज़ों को मैंने कैसे फिक्स करना है थ्रू एक्सपीरियंसेस।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर आ, वो मैंने कहा कि स्टीयरिंग गेजिंग, पहले हमने काफ़ी वो किए,
हम्म।
प्रैक्टिस किया उस चीज़ को, बैठ के पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट एक दूसरे को बैठ के देखा।
हम्म। अच्छा।
काफ़ी दिनों तक हमने वो किए, एक्सरसाइजेस किए और फाइनली फिर डिफरेंट लोग थे, डिफरेंट stories थी उनकी। मेरा जो था वो ये था कि मैंने बस लिपस्टिक लगाया, थोड़ा सा मेकअप शेकअप किया और निकल पड़ा।
ये और उधर से यूनिवर्सिटी से? कॉलेज से?
वर्ल्ड उधर से food food street food street हाँ स्टार्ट हुए और हिडन कैमरास लगे हुए थे और मैं बस वॉक कर रहा था, वहाँ से निकला हूँ।
food street से। यहाँ से आप स्टार्ट हुए।
जगह मुझे एग्जैक्ट नहीं नाम आते, लेकिन उस दिन मुझे लगा फॉर द फर्स्ट टाइम कि जो मैं अपने आप को बहुत स्ट्रांग समझता था कि यार मैं तो कुछ भी कर लूँगा अगर मेरे साथ कुछ करेगा तो,
हम्म लेकिन एक रास्ता आप लेते हैं। हम्म।
लेकिन उस दिन जब मैंने वो चीज़ें कैरेक्टर थोड़ी सी ट्रांसफॉर्म की और मैंने वॉक की और जब मैंने देखा है, वो नज़रें जो थी ना वो बुलेट्स की तरह लग रही थी, चुभ रही थी मुझे।
हम्म।
और फिर जो वो जुमले थे वो कस रहे थे। पहली दफ़ा मैंने एक्सपीरियंस किया कि वो जो कहते हैं ना जुमले कसना, वो कैसे होता है।
हम्म।
तो वो मेरे लिए बहुत एक शॉकिंग था, at the same time revealing था। और एक मैं एक तरह से रुक सा गया कि रुको ये क्या हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो वो आधे घंटे की परफॉर्मेंस थी, या परफॉर्मेंस आप नहीं कह सकते, एक्सपीरियंस था।
एक्सपीरियंस था।
हाँ, उसके बाद जब हम आए सारे, मतलब बाकी लोग जो थे, दोबारा हम आए फूड स्ट्रीट, वहाँ पे हमने बैठे टेबल के ऊपर।
हम्म हम्म।
सो ऐसे सारे डिस्कशन कर रहे हैं, एक दूसरे से बात कर रहे हैं, मैं बिल्कुल खामोश हूँ, ऐसे बात ही नहीं हो रही, क्योंकि उस दिन मुझे लगा था कि शायद अगर कोई आएगा और मुझे अपने इधर रिस्ट से पकड़ लेगा और मुझे कोई साइड पे लेके जाएगा कहीं पे, मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा।
हम्म। हम्म। तो ये हेल्पलेसनेस जो है और वो बेबसी और वो जो अंदेशा होता है हार जाने का।
हाँ, ये चीज़ मैंने, हालांकि मैं कोई ऐसा नहीं हूँ कि मेरी बहुत एक फेमिनिन एक लुक है, नज़ाकत है मेरे अंदर वो विजुअली, बस मैंने ऊपर ऊपर से थोड़ा सा गेटअप किया।
हम्म। हम्म।
इवन मैंने दाढ़ी भी मतलब नहीं की, क्लीन शेव नहीं था मैं,
वो शायबा ही काफ़ी था ना कि अगर वो लग रहा है कि एक औरत है, उसको तो लग रहा है कि वो औरत है और वो वैसे ही बिहेव करेगा जैसे एक औरत है, जब तक कि वो पास नहीं आता और उसका वो इल्यूजन टूटता नहीं है।
ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, एग्जैक्टली।
हाँ।
तो मैं फिर वही बात है कि मैं उसके बाद फिर अपने आप को मैंने क्वेश्चन करना शुरू किया कि
सेल्फ करेक्शन भी करते हो आप किसी ऐसे, क्योंकि वो बड़ा कुछ रियलाइज़ होता है यार, हम नहीं समझ पाते। ये बहुत मज़े की बात है कि जो एक्सपीरियंशियल रियलिटी है ना किसी दूसरे की, वो हम नहीं समझ सकते। और उसके लिए ये जो एक्सपीरियंस है, जैसे ये वाली बात है जो हम कहते हैं, वो जो है कि किसी के जूतों में खड़े होने वाली बात जो होती है, तो ये कम लोग करते हैं कि वो जाके खड़े होके एक बार देखें तो सही, इस हद तक, इस लेयर पे जाके कि आप फिजिकली जाके खड़े हो जाओ।
आज हाँ, मेरे ख़्याल में हाँ, यही ये बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
किसी दूसरे को समझने के लिए ना ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है सोसाइटी में। किसी का स्पेस अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है, प्राइवेसी।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम क्या करते हैं, हमारे जो जो सोसाइटी में है, इवन जो माँ बाप है बच्चों के साथ, उनकी कम्युनिकेशन वो नहीं है जो कि होनी चाहिए।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
ठीक है, बच्चे अंदर से मतलब जल रहे होते हैं, कुछ मसलों में फंसे होते हैं। मतलब एक human नेचर है ना कि हम कहीं ना कहीं पे कुछ कर जाते हैं।
हम्म।
तो जब क्या होता है कि अगर आपने कुछ ऐसा काम किया है कि वो सोसाइटी में ठीक नहीं है,
हम्म।
आपको डर है कि आप ये फैमिली के साथ डिस्कस नहीं कर सकते, अगर आपने कर लिया तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस कुछ अच्छे नहीं होंगे, तो फिर क्या करते हैं आप खुद को ठेस पहुंचाते हैं, आप रोज़ जलते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगला जो होता है, जिस हाँ जो मैनिपुलेटर होता है वो उसको कैश करता है।
सेल्फ हार्म होता है आपका, कई जगह जाते हो आप। हम्म। ऐसे ही है।
तो मेरे ख़्याल में होना ये चाहिए कि उसको अंडरस्टैंड करने के लिए जनरली मैं बात करूँ, अगर कोई आपका दोस्त है, आपका बेटा है, बेटी है, आपका कोई भी रिलेटिव है, अगर कहीं पे ऐसा हो रहा है और कहीं बाहर से आपको पता चल रहा है, तो आप उनके साथ बैठ के बात करो, क्योंकि ये चीज़ें नॉर्मल है, इसको नॉर्मलाइज होना चाहिए।
हम्म।
उसको कॉन्फिडेंस में लो कि भाई आपने जो किया है मैं आपके साथ हूँ।
हम्म। हम्म। और हमारा एक वो बड़ा है ना यहाँ पे डिसगस्टफुल बहुत तरीका है बात करने का। और घिन जब आप खाते हो ना किसी से, घिन जब आप खाते हो, उस दिन हम लास्ट टाइम भी हम बात कर रहे थे emotions की और इसकी, आप किसी बात पे आते हुए कि बहुत से emotions हैं आप उनका ना उलट ले लेते हो, प्यार है तो मोहब्बत हो गई ये वो। घिन का ना उलट मुझे तो वर भी लगता है, कोई एक्शन होगा, घिन का उलट कोई लफ्ज़ नहीं है। <laughs> मतलब मुझे तो नहीं लगा, मुझे नहीं मिला कोई emotion जो घिन के उलट हो। घिन के उलट मुझे एक्शन ही लगा है कि एन एक्ट ऑफ कंपैशन ही घिन को हटा सकता है। घिन की बहुत तकलीफ होती है जो बैठती है किसी के अंदर।
एग्जैक्टली, हाँ, मतलब हेट जो है वो एक टाइम पे कम होता है और वो बदल जाता है, हमने देखा है ट्रांसफॉर्म हो सकता है।
ट्रांसफॉर्म हो सकता है हेट, यस
लव जो है वो ट्रांसफॉर्म हो सकता है, हेट में, हेट लव में हो सकता है।
ट्रांसफॉर्म हो सकता है।
लेकिन ये जो मैं एग्री करता हूँ कि ये थोड़ा सा है थॉट प्रोवोकिंग है।
डिस्गस्ट जो है ना ये बड़ा अजीब सा है कि आप बहुत अजीब है कि क्योंकि आप जैसे आपके दोस्त हो, आपकी फैमिली और आप खुद भी, हमने भी किया होता है, बाद में आप सीख रहे होते हैं आहिस्ता आहिस्ता कि when you look at someone with a disgusted face and you say something in a very disgustful way कि आपको घिन आ रही है उस चीज़ से, वो बड़ा अजीब है क्योंकि घिन बड़ी एक्सपीरियंशियल होती है।
hmm. हम्म हम्म, बिल्कुल एग्जैक्टली।
आपको उल्टी नहीं ना आई कभी तो आपको बहुत घिन आएगी उल्टी से। जिस दिन आपको आएगी आपको होगा कि कोई संभाल ले मुझे, उस दिन आपकी उल्टी से घिन ख़त्म हो जाएगी।
हम्म। एग्जैक्टली, अगेन वही बात है ना, सेल्फ एक्सपीरियंसेस।
हम्म, बिल्कुल यही मैं यही कह रहा था आपकी बात से।
जब तक आप नहीं करते, हाँ, जब तक आप नहीं करते आप अंडरस्टैंड नहीं कर पाते।
हाँ। ये बड़ा कैच है, ये कैश ट्वेंटी टू, कैश ट्वेंटी टू है human जो है ना, <clears throat> human इंटेलिजेंस का, कि हमारी इंटेलिजेंस जो है वो है मेमोरी डिपेंडेंट। आप कितने भी स्मार्ट हो, जब तक आपके पास एक इन्फॉर्मेशन नहीं है या टूल्स नहीं है, आप कुछ नहीं कर सकते।
हम्म। बिल्कुल।
तो आपकी आधी पर्सनैलिटी जो है वो बेसिकली आपके आसपास जो था उस पर डिपेंडेंट है। आप एज ए इंसान पोटेंशियल वाइज क्या हो वो हमेशा फ़र्क होता है, और वो हर बंदा ही पता नहीं क्या क्या होता है। तो ये बड़ा क्रेज़ी है और ये कम लोग करते हैं कि वो ना उठ के करना शुरू कर दें वो एक्सपीरियंस।
हाँ, मैं मतलब अ, अगर मैं जहाँ से ट्रांसफॉर्मेशन हुई है ना, जिस तरह जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ, गाँव से, जो मैं बता रहा हूँ, मेरी बचपन तो खैर अ, शायद एक ये भी वजह है कि नेचर से अटैच होने का, क्योंकि मैं बहुत नेचुरली पला बड़ा हूँ, मेरी ब्रॉटअप बहुत नेचुरल वे में हुई है। और फिर एक टाइम आता है आप बड़े होते हो, आप थोड़े से
नेचुरल आप किसे कह रहे हैं? अ, उसको एनवायरनमेंट को, एनवायरनमेंट को और ओके।
एनवायरनमेंट को, और मतलब जो चीज़ है बी यू, जो आप हैं वो हैं, ठीक है।
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है, जो हो वो हो, कोई ये बिला वजह की फेकनेस नहीं है शहरों वाली का है।
हाँ हाँ, बिल्कुल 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 वो चीज़।
हाँ।
तो आ, वहाँ से जब journey स्टार्ट होती है तो एक टाइम आता है बड़े होते हैं आप, टीनेजर, फिर आप एडल्ट होना शुरू होते हैं, तो आपके अंदर एक सोसाइटी में जो हम कहते हैं ना मर्द,
हम्म, हाय है ना, ये मर्द ही होता है। हाँ।
फिर वो मर्द जो है ना जो सुपर हीरो होता है, जो कहता है कि यार मैं तो कुछ भी कर लूँगा, वो वाला आपके अंदर आता है जनरली।
हाँ। हाँ।
और हमारे यहाँ स्पेशली आपको इस तरह के बचपन से कि यार लड़के होके रोते हो हमारी सोसाइटी में, मर्द होके रोते हो, ठीक है, जैसे हमारे कोई emotions ही नहीं है, रोना जो है ये हमारे लिए नहीं है।
हाँ, ये तो हर जगह बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ। हम्म।
मैं कहता हूँ रोना जो है वो बहुत खूबसूरत चीज़ है,
मैं एग्री करता हूँ आपसे, बिल्कुल ऐसा है,
ठीक है। जो लोग नहीं रोते वो कभी emotions को कनेक्ट ही नहीं कर पाते।
बिल्कुल सही बात है।
तो वहाँ से जब हम घर में होते थे तो एक साइड जो थी, मैं बहुत स्ट्रिक्ट था कुछ चीज़ों में, क्योंकि मैं अपने अब्बू को देखता था, मार धाड़, लाठी, ये करो, डिक्टेटरशिप, जी हाँ फुल
हम्म। हम्म। टशन मशन ये हाँ, सारे बात भी सुन रहे हैं इस बंदे की, तो यार ये सही कह रहा है।
ऐसे ही।
<laughs>
तो लेकिन कभी कभी ना मैं क्वेश्चन करता था, उसमें मुझे मार भी पड़ी थी काफ़ी बचपन में अब्बू से कि ये क्यों हो रहा है, ये क्या है।
हम्म।
तो मुझे उसके कॉन्सिक्वेंसेस पता होते कि भाई मैंने उनकी ईगो छेड़ी है तो भाई, लेकिन मैं छेड़ता था।
हम्म। कर दिया हर्ट। हम्म।
और वो जो एक ब्राइट साइड कह लो, जिसको मैंने हमेशा एक डार्क साइड समझा था, जो कि फिर बाद में आके मुझे पता चला, वही ग्रेजुअली जब मैं बाहर आया, मैं घूमा फिरा, मैंने थोड़ी सी लोगों के साथ इंटरेक्ट किया, एक्सपीरियंस किया, तब मुझे पता चला। जब मैं बाहर शहर में आया, फिर मैं जब फर्स्ट टाइम गया था तीन महीने बाद, आई वाज टोटली चेंज। फिर मेरा बिहेवियर और मेरी जो एक हार्डनेस थी, जो एक सख्ती थी, वो नहीं रही। मेरा जो छोटा भाई है, मेरे से कद काठ में बड़ा है, अभी एयरफोर्स में, मुझे याद है मैं बहुत, उसकी कोई भी गलत होता मैं बहुत पीटता था उसे। उनसे जो छोटे हैं, फिर मैं जब बाहर आया तीन महीने के बाद मैंने सबको फ्री will दिया कि यार छोड़, बस रिटायर हो गया मैं।
<laughs> आपने कहा ये बोझ जो है ना बिला वजह का बोझ है, ऐसे कंधे ही थकते हैं, मैं अपना कर लूँ पहले।
हाँ, ये था, ऐसा ही।
हाँ।
<clears throat> तो फिर वो चीज़ें बाहर मतलब इस्लामाबाद आया, वो life थी, फिर उसके बाद nca आया, एंड देन ग्रेजुअली वो चीज़ें मैं साथ साथ काम कर रहा था। I was finding myself, seeking myself. तो चीज़ें बहुत पर्सपेक्टिव्स चेंज हो रहे हैं, चीज़ें जो हैं उसकी डेफिनेशन चेंज हो रही है मेरे लिए,
देखने का तरीका बदल रहे हैं, एक्सपीरियंसेस बदल रहे हैं, तहें अब आपने देख ली emotions की।
बदल रहे हैं सारी चीज़। हाँ, वो जो हमने एक बचपन से ना एक स्टीरियोटाइप्स बनाया होता है life को। हमारा मसला भी ये है ना कि हम life को हमेशा ऐसे स्टीरियोटाइप लेते हैं। किसी बच्चा पैदा हुआ, बढ़ेगा, कुछ पढ़ेगा, नौकरी करेगा और कोई शादी होगी, एक दो बच्चे होंगे, उसके लिए वो कमाएगा, बस life है।
फिर बच्चों की शादी होगी, हाँ।
फिर बच्चों की, तो हम एक जनरेशन का हमेशा, और वो सिर्फ जो हमसे रिलेटेड हो, ब्लड रिलेशन की मैं बात कर रहा हूँ।
हम्म हम्म।
तो वो जो एक चीज़ थी कि
ब्लड रिलेशन वाली आप बात कर रहे थे।
हाँ, ब्लड रिलेशन, वो वो जो चीज़ें ना, हम वहाँ तक महदूद होते हैं।
हम्म।
हमें लगता है कि बस यही है। हम अगर दुआ भी करते हैं ना नमाज में, तो हम अपनों के लिए करते हैं,
हाँ, शुरू तो यहीं से होती है दुआ आपकी।
ठीक है ना, मेरी माँ बाप दादा दादी जो है ना, फिर उसके बाद अगर हम कोई थोड़े से जेनरस हुए तो थोड़ा सा पड़ोसी भी, पड़ोसी भी <laughs> याद कर,
फिर अपने आप पड़ोसियों को कर लें, फिर या फिर एंड में होता है आप सा, सारे मुसलमान, ओनली मुस्लिम्स।
सारे मुसलमान, ओनली मुस्लिम्स, ठीक है ना।
<laughs>
तो मेरे नज़दीक वो चीज़ें चेंज होती गई।
हाँ, ये बचपन से आप सीखते हो, ऐसी है।
मैंने कहा यार ये तो story डिफरेंट है।
एज ए human जो हम एग्जिस्ट करते हैं, ये तो नहीं है कि आप अपनी life गुजारो और बस अच्छा खाओ, अच्छा पहनो, जियो और उसके बाद वेट करो एंड का कि बस अब मरना है, जो मैंने अपने बच्चों के लिए किया, अपने लिए किया। वो जो एक डेफिनेशन या जो पर्सपेक्टिव्स थे या जो प्रायोरिटीज़ थे मेरे लिए चेंज हो गई। मैंने कहा नहीं, किस्सा तो कुछ और है। ये जो
ना कि ये चीज़ें ज़िंदगी का हिस्सा है, मकसद नहीं है।
हाँ, मकसद जो है वो बहुत कम लोग फॉलो करते हैं।
हम्म। मकसद के बारे में आपका क्या ख्याल है Hidayat कि हम जो हैं, आपको लगता है कि हम खुद ही बनाते हैं पर्पज़ अपना,
लाइक
चाहते ना चाहते हुए भी?
मैं तो खैर ये एक अलग वो हो जाएगी, लेकिन मैं मकसद के अपोजिट अगर कोई चीज़ है ना, या उसका कह लो कि एक एक स्टेज वन आप कह लो, मैं हैप्पीनेस, खुशियाँ जो है और मकासद जो है, या तो उसका खुशी को मैं उसका एक छोटा वर्जन समझता हूँ या फिर मैं उनके अपोजिट समझता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
मेरे नज़दीक हम जनरली पैदा होते हैं खुशियाँ लेके।
हम्म।
बचपन में हम खुश होते हैं ना, हमें हर चीज़ अपील करती है, खुशियाँ मिलती है।
हम्म।
मकसद जब आप बड़े होते हैं तो आपके दिमाग में आता है,
हम्म।
और वो मकसद का मकसद यही होता है कि आप अगलों को खुशी देते
हम्म। हम्म। वैल्यू ऐड करते हैं आप किसी तरह।
हैं, वैल्यू ऐड करते हैं। लाइक एक चीज़ है कि यार मैंने आईफोन फोर्टीन प्रो लेना है,
हम्म। ख्वाहिश है एक।
ख्वाहिश है, ये खुशी है, डिज़ायर है, और ये किसी का भी हो सकता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन एक चीज़ है कि आपने देखा कि यार चलो मेरे पास एक फ़ोन है ऑलरेडी, इसमें व्हाट्सएप भी चल रहा है, इसमें मैं इंटरनेट भी कर रहा हूँ, कुछ पैसे हैं, इसको मैंने किसी डिज़र्व के लिए इन्वेस्ट करना है ताकि वो थोड़ा सा ऊपर आ जाए, वो मकसद है।
हम्म। हम्म।
तो उस मकसद से क्या होता है कि आप लोगों को आ, कह लो कि आप सर्व करते हो।
हम्म।
मैं नाम लूँगा अब्दुल सत्तार ईधी का, he was a man of purpose,
यार वो बंदा तो क्या बात है उनकी।
ठीक है ना। देखो उन्होंने खुशियाँ दी लोगों को हमेशा, उन्होंने ज़िंदगियाँ बनाई।
हम्म। हम्म। बिल्कुल ऐसे है।
तो मकसद जो है ना, it's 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 a kind of universe या सुपर क्लस्टर, बहुत बड़ा होता है अगर आप मकसद को फॉलो करते हैं।
हम्म। हम्म।
इसलिए हम हमेशा जो है, जो बड़े लेजेंड्स होते हैं हमारे नज़दीक और जो बड़े बड़े लीडर्स होते हैं, वो हमेशा मकसद को फॉलो करते हैं।
हम्म। हम्म।
कोई भी अगर अपने आप को फॉलो करे वेल सेटल्ड हो सकता है, अच्छी life बन सकती है, लेकिन क्यों?
हम्म।
वो इधर से,
हम्म। हम्म।
वो यहाँ को सेटिस्फाई करने के लिए कि यार नहीं यार ये नहीं है, मैं नहीं हूँ, जो मेरे सराउंडिंग्स में है वो सब मैं हूँ।
हम्म। हम्म।
जब तक आप उस चीज़ को अपने साथ रिलेट नहीं कर पाते तब तक बात नहीं बनती।
हम्म। जब तक आप मानते ना कि आप हैं इस नट का हिस्सा।
जो हमने अदर शू की बात की है ना, वो भी यही है बेसिकली कि जब तक आप दूसरे के शू में खड़े नहीं होते आप दूसरे को फील नहीं कर पाते।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप हमेशा अपने हिसाब से सोचेंगे, अगला उसे इरिटेट होगा, टीज़ होगा, डिस्टर्ब होगा, लेकिन उसकी डिस्टर्बेंस आपको दिखाई नहीं देगी।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
लेकिन जब आप एक्सपीरियंस करेंगे तब जाके आप वो चीज़ें रिलेट कर पाएंगे।
हाँ, ये तो बिल्कुल ऐसा है। कर्मा भी कहते हैं अक्सर लोग इसको।
हाँ, तो जो पर्पस है, जो मकसद है, वो मेरे साथ, मेरे ख्याल में ये है कि वो बहुत बड़ा एक यूनिवर्स है खुशियों का, जिससे आप कोई भी एक मकसद पूरा करें उससे आप लोगों को खुशियाँ देते हैं।
<laughs> हाँ। हम्म। हम्म।
और वो लोग बस ऐसे होते हैं इंसानों में, अगेन वही बात है कि जो मकसद वाले लोग होते हैं वो शायद बहुत कम होते हैं, हर एरा में होते हैं, हर एज में, हर सोसाइटी में होते हैं, लेकिन आटे में नमक के बराबर या उससे कम होते हैं, और वो वही होते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अगर वो ना हो, स्टीव जॉब्स ना होता, उनका एक मकसद था, तो आज आईफोन होता।
हम्म। हम्म, बिल्कुल ऐसा है। हम्म।
वो अपने लिए कुछ कर लेता, अपनी गाड़ी शाड़ी, अपनी life सेटल, क्या ज़रूरत थी?
हम्म।
थॉमस एडिसन को क्या ज़रूरत थी कि सौ से ज़्यादा उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किए? That was a purpose
हम्म। हम्म।
कि लोगों की ज़िंदगी में रोशनी कैसे लानी है, जिसके नीचे हम बैठे।
नहीं है। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो हम क्या है, हम इसके नीचे बैठ के वो खुशी महसूस कर रहे हैं।
हम्म।
सो द खुशी, द डिज़ायर्स आर अस।
हम्म। कि आप कुछ कुछ कई चीज़ें ऐसी होती हैं आप करते हैं कि उसका फल जो है ना वो खाते रहते हैं लोग, वो रुकता नहीं है, वो वो चलता रहता है।
हाँ, ऐसा ही है, ऐसे एग्जैक्टली।
हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि हमें कोशिश ये करनी चाहिए as a human being, as a responsible
हम्म।
citizen कि हम कुछ ना कुछ करें, कंट्रीब्यूट करें।
हम्म।
ठीक है, नमाज आप पढ़ें, वो आपकी प्राइवेट अपनी बात है, लेकिन थोड़ा सा
हम्म। हाँ, अपनी नमाज से तो आपको ही जन्नत मिलेगी, किसी और को तो नहीं मिलेगी।
यार जन्नत तो खैर मेरे हिसाब से नमाज से नहीं मिलती।
<laughs> नहीं, मैं तो एग्जांपल दे रहा हूँ ना एक कि व्हाट एवर your, हाँ, जिसके लिए भी आप कर रहे हो।
हाँ, लाइक उनके हिसाब से, हाँ हाँ,
हाँ।
जन्नत आप पहले बस यही है कि ये जो आपने एक जन्नत ऑलरेडी जिसमें रह रहे हैं ना, जिसको हमने दोज़ख बनाया है, अपना मकसद ये कर लें कि इसको जन्नत बनाएं।
हाँ। हाँ। बनाया। हम्म। हम्म। यहाँ के बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी तो है।
हाँ, ये जन्नत बनाए, अगलों की ज़िंदगी थोड़ा सा उनको रिलीफ दे, उनको फैसिलिटेट करे जहाँ भी किसी को ज़रूरत है, जो कि आपके अंदर पोटेंशियल है, आप कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अगर आप अपनी प्रायोरिटीज़ चेंज करें,
हम्म।
तो चीज़ें बहुत अच्छी डायरेक्शन में जा सकती
जा सकते हैं अगर थोड़ा सा बैठ के हम लोग एक्सपीरियंस कर लें।
और मैं मैं हमेशा होपफुल हूँ टूवर्ड्स कि चीज़ें बेहतर होंगी। ख़ास तौर पे अभी जो चीज़ें हो रही है ना, अभी एक ऐसा एक टाइम आया SOCIAL MEDIA का, जो कि लोग at the same time confuse है, अवेयरनेस भी है, मिस इन्फॉर्मेशन भी है।
हम्म हम्म। हम्म।
एक एक ऐसी वल्नरेबल सिचुएशन बनी है और ऐसे सिचुएशन में फिर चीज़ें बनती हैं। एक बंद हाँ,
क्योस तो बहुत है, बहुत पॉसिबिलिटी है चीज़ें बनने की, ऐसी ही है।
अब लोग जो है ना जानना चाह रहे हैं, सही और गलत इन्फॉर्मेशन जो है ना वो रिवील हो जाती है वक्त पे।
हम्म, वो टाइम से पता लग ही जाता है।
लेकिन ये है कि एक journey है कि यार हमने कुछ देखना है, कुछ पता लगाना है, पर्सपेक्टिव्स जो है ना वो चेंज हो जाते हैं।
पता लगाना है। हम्म। और एक बड़े मज़े की ये चीज़ है इसमें कि SOCIAL MEDIA ने सबसे प्यारी बात की है जिसको हम ग्लोबल नेटवर्क, ग्लोबल वर्ल्ड कहते हैं, कि पॉइंट ये है कि आप ना लोगों को एक्सपीरियंस करते हुए देख सकते हो। अब लाइक कोई अगर कहीं गया है ना, वो किसी पहाड़ पे गया है, वो उस वक्त आपको ना ये भी दिखा रहा है, वो सिर्फ पहाड़ नहीं दिखा रहा। अब हम एक ऐसी दुनिया में रह रहे हैं, आप जिस तरह का बंदा गया ना, एक फिलोसॉफिकल आदमी गया पहाड़ पे, वो आपको फिलोसफी सुना रहा होगा फ़ोन देख के, ठीक है। एक फुल एक आदमी गया जो एथलेटिक है, जिसको बस पहाड़ चढ़ने का शौक है, वो वहाँ जाके आपको वो पर्सपेक्टिव दे रहा है। एक है जिसका ख्वाब था ख्वाब चढ़ वो पहाड़ चढ़ना, वो जाके आपको वो पर्सपेक्टिव दे रहा है।
हम्म।
अब आप ना लोगों को जीते हुए भी देख रहे हो और आप इतना ज़्यादा दूसरों में ख़ुद को, ख़ुद को दूसरों में देख रहे हो कि आप समझ सकते हो अगर आप बैठ के कि यार ना कितनी पॉसिबिलिटीज़ हैं इस वक्त, क्या कुछ है करने को दुनिया में, अगर आप सोच मतलब कर लें हिम्मत तो।
बहुत बहुत मतलब पॉसिबिलिटीज़ अगेन वही है ना कि बहुत सारी हैं। अब तो खैर सारी चीज़ें आ गई ना ऑन द टेबल, स्टोरी बोर्ड की तरह एक आपके सामने सारी चीज़ें आई हैं, ऑप्शंस बहुत हैं।
हम्म। ऑप्शंस बहुत हैं अब। हम्म।
तो मेरे ख्याल में हर बंदा अपने डोमेन में, अपनी कैटेगरी में कर सकता है कंट्रीब्यूट।
हम्म। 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 इससे मुझे एक और बड़े मज़े की बात याद आई कि अब जो चॉइस होती है, चॉइस का बड़ा पैराडॉक्स होता है। जैसे अब आपके अगर आप सादा ज़िंदगी से एकदम ज़रा कुछ ज़रा फैंसी होते हैं थोड़े से, जैसे ना आपके पास को बीस तीस जोड़े हैं पढ़ने पड़े हुए, आपको चूज़ भी करना होगा, वो आपको टाइम लेगा, वो एक काम ना, ठीक है। फिर आप वो सोचेंगे भी सही उन वो मैले भी हो सकते हैं, फिर वो तीस धुलने और ये सारा कुछ होना है। तो ये जो चॉइस का पैराडॉक्स है, ये इसी तरह आप काम में भी होता है, क्योंकि आइडियाज़ भी जो है ना वो बड़ी फिजिकल चीज़ों की तरह होते हैं, फीलिंग वाइज जो आप महसूस करते हो आइडिया को, तो आप कहते हो यार ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, ये भी करना है और ये भी करना है और ये भी करना है।
एग्जैक्टली।
तो इस डाइवर्जेंस को आप कन्वर्ज कैसे करते हैं कि यार अच्छा मैं उठ रहा हूँ, ये मैं बनाने लगा हूँ, बाकी सारे ना साइड पे हो जाए आइडियाज़, मैं अब इस पर फोकस करने लगा हूँ। तो फोकस कैसे लाते हैं आप? आपका प्रोसेस है एक या आमद है?
मैं वही बात है जो मैंने आपको बताया था ना कि जो मैंने sculpture चूज़ किया था, मोस्टली चीज़ों में मेरा ऐसा ही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी जो मैंने काम किया है, जो शो पे लगा है,
हम्म।
वो ऐसा है कि कोई चीज़ें मतलब ऐसी नहीं थी कि प्लान्ड थी कि मैंने कुछ ऐसा करना है।
हम्म।
कोई साढ़े बारह बजे थे रात के और एकदम से मुझे ख़याल आया
हम्म।
कि यार इस तरह कुछ हो सकता है।
हम्म।
तो मैंने दस्ती से ना ड्रॉ करना शुरू किया।
ठीक है।
और ड्राइंग के फ़ौरन बाद नेक्स्ट डे मैंने उसको एग्जीक्यूट करना शुरू किया
हम्म।
और हो गया।
हम्म।
जब भी मतलब आ, हाँ जब आप कंक्लूजन पे आते हैं ना उससे पहले बहुत सारी चीज़ें होती है वो वो टाइम टेकिंग होता है वो एक अलग प्रोसेस है।
हम्म।
जब आप प्रोसेस में आते हैं मतलब जिस तरह ये काम स्टार्ट हुआ तो उसके बाद फिर मैं ये सोच रहा था कि इसका डिस्प्ले कैसे होगा कलर क्या होगा।
हम्म।
वो फिर साथ साथ एक कंक्लूजन थी।
हम्म हम्म हम्म।
तो मैं वो साथ साथ वो चीज़ें कर रहा था और मुझे जो ज़्यादा मेरे हिसाब से थी कि यार इसके साथ जा सकती है।
हम्म। हम्म।
तो बीच में जो शायद आप लोगों ने देखे हों दो ड्राइंग्स हैं वो मैंने काफ़ी पहले एक दो तीन साल पहले किए थे जो पड़े थे और मुझे एकदम से याद आया कि यार ये इसके साथ जा सकती है।
हम्म। अच्छा। हम्म
टू डी से थ्री डी एक नैरेटिव बन रहा है एक story बन रही है।
हम्म हम्म।
तो मैंने वो उठाए बस उसको भी फ्रेम किया और इस तरह हो गया।
हम्म
लेकिन पर्सनली मैं एक ये प्रोसेस है मतलब art में दो तरह के काम होते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
एक ये है आप सोच के करते हो और एक आप करके सोचते हो।
हम्म। हम्म हम्म दोनों होते हैं बिल्कुल।
ठीक है ना?
हम्म।
सो, दोनों प्रोसेस हम होते हैं लाइक अगर हम कोई कमीशन काम करते हैं तो उसमें हम प्लान्ड होते हैं हमें पता होता है फिर हम थ्रू प्लान चलते हाँ हमारी भी होती है अगले की भी होती है बहरहाल खैर लेकिन कुछ ऐसा होता है कि हम सडन जिस तरह चीज़ हो गई
हम्म। वो तो अब आप किसी की सुन रहे हो ना कि यार आपको वो बना के देना है। हम्म। हम्म।
तो आपको विजुअली या साउंड आपको क्लिक कर गया
हम्म।
फिर आप उस पर देखते हो कि यार ये आप बाद में उसको रिलेट करते हो या फिर आप उसको ऑडियंस पे छोड़ देते हो कि वो क्या कहते हैं।
हम्म। हम्म।
क्योंकि हर आजकल मोस्टली ये होता है कि art वर्क्स अनटाइटल्ड होते हैं मोस्टली।
हम्म हम्म हम्म।
उसकी एक रीज़न ये है कि ऑडियंस को फ्री विल देते हैं कि वो अपने हिसाब से उसको देखें।
इंटरप्रेट कर ले। हम्म।
वो अपनी story अपनी emotions उसके साथ रिलेट करें।
हम्म। हम्म।
इजी रहे।
हम्म।
अगर एक काम है जिस तरह आपके पीछे लगा हो इसका अगर एक टाइटल सामने होगा तो मैं उस बैरल के थ्रू देखूंगा अनकॉन्शियसली या कॉन्शियसली।
हम्म हम्म। या आपको अगर आप देख भी सकते हो तो आपको एटलीस्ट हटाना पड़ेगा उसको। एक स्टेप ऐड हो जाता है।
हाँ बिल्कुल। अंडू करना पड़ेगा जो कि बहुत मुश्किल हो जाता है एक दफ़ा।
हम्म। हम्म।
तो बेहतर ये होता है कि आप देखें बस एक ओपन गेट है और आप अपनी मर्ज़ी से ट्रेवल करें।
हम्म। हम्म।
आप देखें। फिर वो जो एक चीज़ें आती है आपको डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स मिलते हैं।
हम्म।
कोई बच्चा आता है उसको और लगता है कोई बूढ़ा आता है तो कोई डिफरेंट एजेस के होते हैं डिफरेंट टाइप के लोग होते हैं नेचर्स होते हैं वो जब भी आते हैं तो हर इंसान अपने साथ रिलेट करते हैं।
हम्म।
और वो जो आपके पास एक कलेक्टिव इंफॉर्मेशन आती है वो बहुत ट्रेजरी होती है, बहुत बड़ी।
बहुत अमेजिंग हम्म बहुत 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 अमेजिंग होती है वो।
हाँ
हम स्पेसेस पे आते हैं ज़रा वापस।
जी।
तो स्पेसेस पे मुझे याद है लास्ट में हम मिले थे, हमने एक आपने बड़े मज़े की बात की थी कि आप जब पढ़ा रहे होते हैं, सिखा रहे होते हैं किसी को, तो आप उन्हें कहते हैं कि स्पेस को नोटिस करो और स्पेस जो बाउंड्री से लग रही है ना तुम्हारे सब्जेक्ट के उस पर, तो लेट्स टॉक अबाउट दैट कि आप आप स्पेसेस को कैसे देख रहे होते हैं।
स्पेसिस के बारे में मतलब मैं बहुत ज़्यादा कंसर्न हूँ
हम्म।
और वही है कि लाइक जिस तरह हम बैठे हुए हैं अभी एक ही स्पेस में, हम इंजॉय कर रहे हैं एक दूसरे को, सुन रहे हैं, लेकिन एक टाइम ऐसे होगा कि आप अगर मुझे कहें कि यार मैंने मिलना है तो मैं आपको मना कर दूँ,
हम्म। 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 हम्म।
तो वो जो आपका ना होना है वो मेरे लिए पीसफुल होगा।
हाँ बिल्कुल ऐसे।
ठीक है। तो स्पेसिस को मैं डिफ़ाइन करता हूँ सिचुएशन और एक नेचर के, जो लेट सपोज चाहे वो इंसान है या गैर इंसान है, लाइक मेरी किटन्स है या बिल्लियाँ हैं, मेरे उनके साथ ज़्यादा होती है तो उसमें वो भी आते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अगर उनको मेरी अटेंशन चाहिए उस स्पेस में तो मैं दे देता हूँ, नहीं चाहिए तो नहीं देता।
हम्म। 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 हम्म।
उस ना देने से क्या होता है, वो खुश होते हैं और मुझे असल में वो चीज़ चाहिए होती है, कंफर्ट होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो स्टूडेंट्स के साथ भी मेरा ऐसा ही होता है कि मैं दो चार स्टूडेंट होते हैं, ज़्यादा तो होते नहीं हैं, लेकिन मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि उनको ये ना लगे कि उनके सर पे कोई है।
हम्म।
हालांकि इंस्टीट्यूट्स में हमारा एक जो कल्चर है, कन्वेन जो एक कन्वेंशनल वो है प्रोसीजर, वो ये है कि टीचर्स आपके सर के ऊपर खड़ा होता है।
कन्वेंशनल तरीका है, हाँ। बाप समान है टीचर्स, वो जो आपने बचपन सुना होता है।
हाँ, क्योंकि मैंने उस चीज़ को एक्सपीरियंस किया है और मैंने पर्सनली उस चीज़ को ज़्यादा अच्छा नहीं पाया उस प्रोसीजर को।
हाँ जी बिल्कुल, मैं एग्री करता हूँ इस पर आपसे।
इसलिए मैं जब मैं optician था, मैं तब की बात कर रहा हूँ, जब हम लेंस लगाते थे, कॉन्टैक्ट लेंसेज, तो ये क्या होता है, एक प्राइवेट छोटा सा रूम होता है बूथ टाइप का, आप उसमें जाके वो लेंस लगाते हैं क्लाइंट को, पेशेंट को।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं कोशिश करता था कि उनको मैं समझाऊं वर्बली और रूम बंद करके उनको बताऊं कि ये आपका ड्राइंग रूम है और ये आप आपके पास कोई नहीं आ रहा, आपने खुद करना है, ताकि उसको कॉन्फिडेंस मिले, उनको एक एक स्पेस जो है ना वो समझे कि उसका अपना स्पेस है।
हम्म। हम्म। हाँ, आप ओन कर सको आप उसको, हाँ।
हाँ, मैं नहीं चाहता कि वो वायलेट करूं और उसको लगे कि मेरे सर के ऊपर कोई खड़ा है और वो शायद मुझे जज करेगा।
हम्म। हम्म।
तो वो चीज़ें स्पेस से रिलेटेड जो होती है, मैं कोशिश करता हूँ कि इसको अवॉइड करूँ अपने केस में या स्टूडेंट्स के केस में या किसी के भी केस केस में।
हम्म। हम्म।
तो मैं फिर उनको एक डेमो दे देता हूँ पहले ये है कि हम डिस्कशन करते हैं ताकि उनको ये ना लगे कि मैं बहुत कुछ ख़ास हूँ।
हम्म। हम्म।
अक्सर होते हैं आप, हम मतलब जूनियर्स होते हैं, वो बहुत बड़ा आपको समझते हैं कि यार हमसे बात करेगा, क्योंकि हमारा ये कल्चर है असल में,
हम्म। हम्म यहाँ कल्चर ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है।
हम पोलाइट नहीं हैं एक दूसरे के की तरफ, तो वो बेचारे यही समझते हैं हम सब कि अब अगर हम सीनियर से साथ बात करें तो बड़े डर डर के बात करते हैं कि ये ना हो कि बस कुछ रूड हो जाए, कुछ हमें वो कह दे।
हम्म। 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 और ये जूनियर सीनियर आपका यूनिवर्सिटी से निकल के ये चलता रहता है, ये साइकोलॉजी चलती रहती है।
मैंने देखा है, हाँ, मेरे ख़्याल में अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे केसेस में है, बट मैं ख़ुद इस चीज़ को हाँ, एक रिस्पेक्ट जो है अगेन वही स्पेस, प्राइवेसी, एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये कि आप गलती से एक साल पहले आए, बेशक उनका जो बाहर का एक्सपीरियंस है वो आपसे ज़्यादा है।
हम्म। हाँ, रिस्पेक्ट एक चीज़ है, आप अथॉरिटेटिव नहीं हो सकते।
हाँ, तो वो चीज़ें हैं मतलब ले, लेकिन मेरे मैं जब भी आते हैं स्टूडेंट्स या मेरे जूनियर्स तो बड़े रिस्पेक्टफुल वे में मिलते हैं और मैं ज़ाहिर बात है मैं उसी हिसाब से फिर रिस्पेक्ट देता हूँ और मैं इवन वो चाय या खाना जो भी होता है मैं बना के देता हूँ लाइक ए फ्रेंड्स इक्वली।
हम्म। हम्म। हम्म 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 गुड यार, ज़बरदस्त।
उनको ये ना लगे कि यार मैं सीनियर हूँ दो साल या दो तीन साल एक साल पहले आया तो कौन सा आसमान टूटा है, मेरे से भी सीनियर्स हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन म्यूचुअल जो एक रिस्पेक्ट है, जो आपने स्पेस की बात की है, वो वो जो एक कंसिडरेशन है वो बहुत ज़रूरी है।
हम्म। बहुत ज़रूरी है। गुड यार, सही बात की आपने। तो मरवत अच्छे अच्छे आप स्कल्पटर्स बनाते रहें। बहुत मज़ा आया आपसे गुफ्तगू करने का।
मुझे भी thank you so much for <laughs> this opportunity.
काफ़ी देर से हमारा आगे होता जा रहा था। हाँ।
लाइक बस यही ज़िंदगी और यही चीज़ें, बाकी काफ़ी अच्छा लगा मुझे भी। It's kind of meditation for me,
sir नहीं यार काफ़ी हाँ हाँ जी बोलो बोलो बोलो।
क्योंकि मैं बहुत मैं बहुत वही बात है कि ऐसे जब हमें लगता है ना कि अगला जो है वो आपकी लैंग्वेज समझ रहा है, तो बड़ा फ्लुएंटली मैं इस तरह बात करता हूँ, मुझे मज़ा आता है।
हम्म हम्म हम्म। यार हाँ बिल्कुल ये होता है, आपको लैंग्वेज जो है ना वो बड़ी ज़रूरी होती है उसकी अंडरस्टैंडिंग, वरना आप पहुंचा नहीं पाते। आप समझ सकते हो, कम्युनिकेट नहीं कर पाते आप।
एग्जैक्टली, वो आप जो एक ऊपर से पत्थर फेंकते हो ना और फिर ग्रेविटी नीचे लेके आते हैं, वो अपनी जगह पे नहीं होती, वो अपनी तरफ से आप पुश करते हो बट आगे फिर वो एक कनेक्शन नहीं बनता।
हम्म। हम्म। हाँ। नहीं होता। हाँ। कनेक्शन नहीं बनता, बिल्कुल ऐसा होता है।
तो ये बहुत ज़रूरी है कनेक्शन।
यस। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप मरवत, बहुत मज़ा आया।
Thank you.
ख्याल रखें।
ਤੇਰੀ ਰਾਹ ਤੱਕਦੇ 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 ਤੇਰੀ ਰਾਹ ਤੱਕਦੇ ਤੱਕ।